अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब देखेंगे स्पाम वर्ड्स क्या है और कैसे स्पाम होता है स्पाम कमेंट्स वो होते हैं जो हमारे चैनल के लिए कोई फाइदा नहीं होता है क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि लोग आपके वीडियो को अच्छे से देखते नहीं है अगर आपका वीडियो लंद फाइब मिनिस का है तो थर्टी सेकिन देखेंगे और कमेंट लिखेंगे वो कमेंट्स पाम कमेंट्स होता है और आपको कोई वाश टाइम भी नहीं मिलता है और कभी-कभी लोग ऐसे करते हैं कि without watching the वीडियो आपके चैनल पे आके मैंने आपको सब्सक्राइब किया है आप मुझे सब्सक्राइब करें ऐसे टाइब करते हैं वो भी स्पाम कमेंट्स होते हैं क्यूंकि YT Community Guidelines पे यह बताते हैं कि आप अपने चैनल को दूसरों के चैनल पे प्रमोट नहीं कर सकते हैं कोई शर्त के साथ प्रमोट नहीं कर सकते हैं अगर आप सब्सक्राइब करो तो मैं करूँगा या करूँगी ऐसे और एक स्पाम कमेंट्स एह होता है कि आप एक ही कमेंट्स को बार बार हर एक चैनल पे कॉपी पेस्ट करेंगे वो भी स्पाम कमेंट्स होते हैं और फिर आप किसी के चैनल पे जाके अपने चैनल के या किसी और के चैनल के लिंक पेस्ट करेंगे वो भी आपके spam folder पे रहेगा और फिर कुछ लोग सुबर से रात तक बहुत ज्यादा channels विजिट करते हैं सब्सक्राइब करते हैं और comment भी करते हैं कुछ हद तक आप comment कर सकते हैं, add भी कर सकते हैं उसके बाद आपका comment spam होते जाते हैं spam comment को आप delete भी कर सकते हैं या आप उसको approve भी कर सकते हैं, आपके खुद की decision होगा और 2020 update के बाद ऐसा हुआ है कि आपका spam folder में जितने भी spam comments हैं वो 3 महिने के बाद खुद auto delete हो जाएगा मैंने अल्यड़ी एक वीडियो बनाया है YT Studio से आप अपने spam folder को कैसे चक कर सकते हैं delete कैसे कर सकते हैं, उस वीडियो का link मैंने description पे डाला हुआ है अगर आप चाहें तो उसको check कर सकते हैं और एक बात मैं यहाँ पे clear करना चाहती हूँ कि आप अपने channel पे किसी के comment को reply करेंगे कि मैंने भी आपको subscribe किया हुआ है वो comment वो reply आपके channel के लिए कोई problem नहीं देता है वो उस channel owner का decision है और उसकी मर्जी है वो अपने channel पे reply पे बोल सकते हैं कि मैंने आपको subscribe किया हुआ है यहाँ पे सवाल यह है कि फिर हम कोई new channel को add कैसे करें simple सा जवाब है कि अगर आप किसी new channel पे जाते हैं उसको add करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप video को अच्छे से देखिए पूरा video देखिए उसके बाद video related comment देदीजिए अगर video बहुत लंदी है या live stream है तो कम से कम 5 minutes तक video देखिए और उसके बाद video related अच्छा सा एक comment देदीजिए और आपके अच्छे comment के वज़े से आपका comment को ओ channel owner pin भी कर सकते हैं वापस आपके चैनल पे आपके वाश्टाइम भी दे सकते हैं आद भी कर सकते हैं I hope this video was helpful for you and also to clear your doubts regarding spam words and messages thank you for watching please don't forget to hit the like button subscribe the channel if you are not subscribed already leave your valuable feedback and try to share this video with your family and friends your support will help me to improve myself and also to come up with more videos like this stay blessed see you next time in another video until then take good care of yourself bye bye